जम्मु कश्मीर से हैं अगले कॉलर स्वागत है आपका नमस्कर मैंडम जी नमस्कर मैंडम आपका नाम जी मौनी जी आपका अगले में कॉछें जी नमस्कर मेंडम जाती है उसके मेरे पाहिए बुमार थे अक्तूबर तो दो बार पार आपके हुई है जासे आप जासे आपने उजास वागते हैं अभी तो कुछ चीन खाते हैं सिंपल और खाना डाल और रोटी खाते हैं उससरी बल्गम होती है और जल जैसे माजू एक चुटी जैसे माजू आर्के के डार के खानी है। जैसे माजू आर केर में मिला दें और फिर इनसे खानी है। जैसे माजू आर्के के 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 खानी है। आर्के के खानी है। जैसे माजू आर्के के खानी है। ठीक है आर्के के खानी है। आवाज में कुछ डिस्टरवेंस था लेकिन पूरी बात पहुंच गई देखिए गॉंसिया असली आदा अदा ग्राम लेना होता है इनका नस्खा यू था कि अलसी को हलका सा भूनकर पॉडर बना लिया जाए और अदा चम्म चलसी और अदा ग्राम गॉंसिया जिनको असली मिले वो दिन में दो बार इस्तमाल कर सकते हैं खाने के पश्चाथ पानी से या कम चर्बी के दूर से अगर लिया जाए तो ये दुनिया की एक ऐसी रौ मैटेरियल है जिससे हम लोगों को फाइदा पहुंचते हुए देखते हैं इसमें इतियात ये के जिसे इनको बारा साल से दर्था घुटनों में हो या कमर में हो किसी के कहीं भी हो तो एतियात ये है कि ऐसे लोग वेस्टन ट्वालेट ऐसा कुर्शी वाला ट्वालेट इस्तमाल करें और वजन वगेरा ना उठाएं महिलाओं के लिए जाड़ू पहुंचे अब बीप लगाएं उसकी बीप आबंदी रहेगी कुछ दिन जब तक इलाज उनका जारी है पिर उस ठीक होने के बाद तमाम सब कुछ करने की अजाज़त है तो बहुत बहुत शुक्रिया सर बताने के लिए के आपको 80% फाइदा मिल गया है आपको 12 साल से परेशानी थी पैरो की दर्द से आप इतने जादा परेशान थे और मैं ये यकीन से कह सकती हूँ बहुत सारा ट्रीटमेंट आपने जरूर फॉलो किया होगा बहुत सारी दवाईयां आपने जरूर खाई होंगी लेकिन देखिए हम कहते हैं न के अगर आप थोड़ा सा सबर रख लेते हैं थोड़ा सा इतमिनान कर लेते हैं तो रिलीफ आपको मिलता ह бук मिलता है दर्श को तो का आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं इन नंबर्स पर जो आपके सामने लगतार दिखाए जा रहे हैं अगले कॉलर हैं जालंधर से अनीता जी स्वागत है आपका जी नमस्कार मैं जी नमस्के जाहिन स्वागत है आपका सर मैंने ना मेरा बेचा 32 साल का वरून है तो मैंने आप उजर दिप्रैस है सर मेरी आगे भी बात हुई आप से दो तिन टैम पर मेरी बात तकी तरह होनी पाई मैंने आप से चुपनी से तीन बिबे अमकेर इसमें खा लिये है और चौथा बिचल रहा है एक जक्टर साब ने फाइन ब्रमी प्लस देजा था वो भी एक दिबा खा लिया है तर अब उनने एमकेर और कलोंजी चमन परात देजा है अच्छा वच्चे की तबियत कैसी है उसकी करी बाते हैं दमाग के बूल नहीं पाता है बार बार वही गहनाता है ठीक है जी अच्छा दिकी की गौर्ट से सुनिये बड़ी मिश्किल है कि सबसे बात नहीं हो पाती है और जब आप एक डाक्टर से बात करते हैं तो फिर अगली बार वो छुट्टी पर होते हैं तो दूसरे से होती है तो यह एक मजबूरी है और मेरा नुस्खा आप सुन लीजे कलोंजी प्राश खिलाईए होने एक बार कम असकम ज्याद ज्यादे दो बार लेकिन एक और बहुत अच्छा ने उसका बताने जा रहा हूँ धनिया तो आप जानती हैं धनिये को खुब बारिक पौडर बना लें खुब बारिक धनिये का पौडर सब के पास होता है यह बस असली हो मिलावट करना हो यह दवा का मामला हो जाता है तो इस धनिये को आप जितना धनिया लें जैसे सौ ग्राम धनिया लें और सौ ग्राम शहद मैं इसको मिक्स कर दें मिक्स हो गया अब आपको खाना कैसे है नमक जैतून आता है असली नमक जैतून नकली नहीं असली देखने में बिलकुल नमक जैसा ही होता है स्वाद में नमकीन नहीं होता है तो ये नमक जैतून एक चुटकी दो गिलास पानी मिलाएं और ये धनिया आपने शहद में मिलाए है एक चमज भर के इन्हें खिलाएं और ये पानी जो नमक जैतून वाला है एक गिलास ये दो गिलास पानी पिला दें रात को सोते समय और दिन में सुबा नहार दूँ अगर यह आप लगातार 6-7 महीने इस्तमाल करें तो बच्चे को फाइदा होना पुम्किन है अगले कॉलर है हमारे साथ करनाटक से सल्मा स्वागत है आपका असल्मा अलेकम है किम सार्थ जे वाले इसलाब मेरे दो सवाल है verw अधिन एक सवाल है सर मैं श लेश सकती इसके साथ है तकलियर तो नहीं होती हुटी मेरे बग्ची जी गातियात के तरव tent b आप एक खुराक लिया करिये के और वैसंखन तो नहीं होता है लेकिंट फिर भी एक खुरत के बवाटन और गांद चिल्गोजा भी एक खुरत ले और ये शिर्का भी आप एक खुराक ले सकते हैं आपको फाइदा शुरू हो गया है बहुत जल्द आप पुरी तरह तंद्र सौना आपका पूंकित है जी चंडिगर से हैं अगले कॉलर स्वागत है आपका हालो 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 जी आपका नाम क्या है सर कि मैं दवा यह लेनी है अच्छ ठीक है सर आप उसके लिए बता देती हुँ आपके टीवी स्क्रीण पे लगतार अगल नमबर होता है तो आप उसकान सकते हैं आपको कोई और मंधेशन में यूना नी तो आपको सिर्फ और सिर्फ घयंप लाइन नमबर पे ही बती यहाँ पे कोई order हम लोग नहीं लेते हैं, live कारिक्रम होता है, सिर्फ आप लोग यहाँ पे रोकसंबंधी अपना प्रश्म कर सकते हैं, उसके आप लोग जान सकते हैं, हकीम सहाब से आप लोग बात कर सकते हैं, दर्श को देखिए जब आप लोग की call लगती है, कि कौन सा नुसका कैसे बनाना है कैसे हकीम सहब ने बताया है बागी दर्श को आप सभी से अनुरोद और निवेदन है टीवी का वॉल्यूम कम करके ही बात कीजेगा नेक्स्ट वॉलर है हमारे साथ स्वागत है आपका हालो अलेकूम वालेकूम सलाम से जी आपकी आवाद आ रही है वालेसलाम हमारे सुला साल करका है उसको जो काम और ठीके बोट ज्यादा आती है या उसको कबिस्तान उन्ना और शीड पित्ले दे सकते है इसके आराम हो जाएगा जी जरूर आपने तो वाकी लिखा हुआ है नस क्योंकि लाखों लोग सुन रहे हैं ये निसका और आप भी अगर गलत लिका हो तो उसे दुरूस्त कर लें सही कर लें बहुत अच्छा मुम्किन है सपिस्तान सो ग्राम उनाब सो ग्राम अलसी सो ग्राम उनाब की गुटली निकालके अलग कर दें तब इसको पीसना है पाउडर बनाना है इसमें 30 ग्राम 30 ग्राम पीपलें पीपला मूल हिंदी में कहते हैं मिला लें और बाके चीजें 100-100 ग्राम इनको पॉडर बनागे एक चमश सुबा खाली पेट निहार मुझे से कहते हैं गरम पानी के साथ या चाय के साथ लिया जाए तो बहतर माना जाता है बहुत जादा हो तो रात को सोते वक्ती ले सकते हैं शर्ट यह है ऐसे मरीज को खटी चीजें छोड़नी होंगी जब तक इलाज चलता है उस वक्त तक तो ऐसे लोगों को फाइदा होना मुम्किन है महराश्ट्र से हैं स्वागत है आपका मुत हुआ है कभी भी ऐसी करें मिल लगाने चाहिए जो आपको डॉक्टर प्रवाइड ना करे और ऐसा हो जाता है तो आप को क्या करना चाहिए नई प्रॉब्लम आपने हो की है अच्छा देखे वो आता है सेंदा नमक सेंदा नमक पानी में मिला कर उस जगह पर जैसे क्रीम आप लगाते थे ना ये पानी ऐसे थोड़ा सा लगा कर मिर्चे लगेंगी आपको तो या तो बर्दाश कर लें ये फिर रिबू कर देश पानी को ऐसा करके देख ले मुझे अमीद है कि कुछ फायदा मुम्किन है अगली कॉलर है हमारे साब स्वागत है आपका है हालो है जी पुश्पा जी बताइए मैम कहां से बात कर रही है आ हम रामपूर से बात कर रहा है आपका सवाल कर पुश्पा जी अमने गोन मुर्मरेंगा और गोन सिया मंगाया था हम और वो सिर्का हम जी हम रामपूर से बात कर रहा है जी जी बताएए क्या मैं गोन सिया और गोन मुर्मरेंगा बनाया था और जैतुंदा सिर्का हम तो इसको भी इस तरी किसे लिया जाएगा चीक है अभी शुरू नहीं किया आप है अच्छा देखिए गोन सिया को पॉडर बना ले सफूब बना ले बारी कर ले और आधा आधा ग्राम सुबा और शहद में मिला कर ले लें या मलाई में मिला कर ले लें किसी भी तरह आधा आधा ग्राम आपके पेट में खाने के बाद जाना बहतर है ये छ्छेशाथ दिन में फाइदा थोड़ा तोड़ा शुरू करता है ये कराव माटेरियल है गौन मोरिंगा एक ग्राम एक दिन में आप दूद पानी या नारियल पानी के साथ ले सकते हैं और सिरका दो चम्मच दिन में एक बार या दो बार खाने के बाद पानी में मिला कर या सालन में मिला कर लेना बहतर है दिली से हैं नेहा स्वागत है आपका हाँ जी हकीम जी नमस्ते जी जAY हिंद्ध जी आपका स्वागत है हाँ जी हकीम जी मुझे यह पूछना था एक तो मुझे बालों में भी बहुत समस्थ्या हो रही है बाल ऐक बाल सफेद हो रहे हैं और सरमें रूसी भी रहते हैं डेंडरॉ और बाल बहुत जड़ रहे हैं कितनी आयो है आपकी पच्चीस उमर बहुत कम उमर है अच्छा देखिए रूसी जिन लोगों के ज़्यादा होती है उनको चाहिए कि जो घर में हमारी ममी या जो भी घर की जिम्मेदार हों मलाई खटी करकर के जो गी निकाल लेते हैं घर में वो गी लगाया करें कई दिन तक लगातार लगाएं और फिर एक दू घंटे आपके सर में लगा रहा है पिर उसके बाद वाश कर लें गुसल कर लें नहा लें इसनान कर लें तो इससे रूसी जाएगी तो रुसी जाने से भी आपको फाइदा हो सकता है अगर नजला वगारा रहता है तो नजले का इलाज करें बाल अभी सफेद होना ठीक नहीं है और गॉन मौरिंगा सफेद आता है एक याद रखें असली है लें नकली भी इसमें बहुत आते हैं सफेद गॉन मौरिंगा लोग लाल सा दे देते तो वो नहीं लें पीला रंगा दें नहीं लें बिलकुल सफेद होता है और यह होता है बर्फी जैसा रंग जैसे बर्फी आती ना मिठाईयों में ऐसा तो इसको एक ग्राम नारियल पानी के साथ रोजाना यूस करें तो आपको फायदा होना मुम्किन है